मैंने अपनी बहुत सारे वीडियोस में आपको बताया है कि ये फूड आइटम आपको ज़रूर लेना चाहिए, उससे अंडे की क्वालिटी अच्छी होती है। लेकिन क्या आपको पता है कि अंडे की क्वालिटी को ख़राब करने वाला भी जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो है आपका ख़राब डाइट। आप किस तरह के डाइट लेते हैं उसी का असर आपकी बॉडी में पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैं इसी के ऊपर बातें करने वाली हूँ कि कौन-कौन से फूड आइटम आपके अंडे को धीरे-धीरे करके ख़राब कर रहे हैं, जिसके बारे में जाने अनजाने आपको पता ही नहीं होता है। आपको लगता है कि मैं तो बहुत हेल्दी चीज़ खा रही हूँ, लेकिन ये जाने अनजाने लॉन्ग टर्म पे अगर आप इसका इस्तेमाल करती हैं तो उसका आपके अंडे के ऊपर बात बनाती है, क्योंकि जैसे जैसे आप एज करते हैं उस टाइम पे अगर अंडे की क्वालिटी कम हो रही है तो ये बातें समझ में आती हैं कि अंडे की क्वालिटी धीरे धीरे एज के साथ कम होती है। लेकिन अगर आपके एज बिल्कुल नॉर्मल है और अंडे की क्वालिटी फिर भी ख़राब हो रही है तो कुछ चीज़ों को चेक करना काफ़ी ज़रूरी है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल ट्विंस My World पे बहुत बहुत स्वागत है। बेसिकली होता क्या है कि जब भी हम जो भी चीज़ें खाते हैं उसका सीधा का सीधा असर आपकी बॉडी के ऊपर पड़ता है। तो जो भी महिलाएं अपने डाइट को इतना प्रोडक्टिव नहीं बनाती हैं, इतना न्यूट्रिशियस नहीं बनाती हैं, उनके अंडे की क्वालिटी जल्दी ख़राब होती है। तो अंडे की क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए आपके शरीर में प्रोटीन की मात्रा अच्छी होनी चाहिए, फाइबर युक्त चीज़ें लेनी है, कुछ ऐसे आइटम लेना है जिसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ ही साथ कुछ मिनरल्स भी हो। तो इन सारे बातों का ध्यान रखना है और वही सारे फूड आइटम को आपको सिलेक्ट करना है। तो प्रोटीन के जितने भी सोर्सेज होते हैं उनको ज़रूर इंक्लूड करिए। जितने भी सीड्स होते हैं, बेरीज होते हैं, जो फल होते हैं, बेरीज होते हैं, उनका अगर आप इस्तेमाल करिएगा तो अंडे की क्वालिटी अच्छी बनेगी। दूसरी चीज़ क्या होती है कि जाने अनजाने हमें लगता है कि बहुत अच्छी हम सब्जियां खा रहे हैं, फल खा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर जो पेस्टिसाइड इस्तेमाल की जाती है उसको उगाने के दौरान, तो हम अगर अच्छी तरह से उसको वॉश नहीं करते हैं, जिसके वजह से भी वो सारे केमिकल हमारे शरीर में घुसते हैं और वो आपको आगे चल के इनफर्टिलिटी भी दे जाते हैं। अब होता क्या है कि इतने ज़्यादा पेस्टिसाइड, इतने ज़्यादा केमिकल का इस्तेमाल किया जा रहा है तो नॉर्मल वॉशिंग से वो फल और सब्जियां बिल्कुल भी शुद्ध नहीं होती हैं। कोशिश ये करना चाहिए कि आपको कुछ देर तक, यानी कि अच्छी तरह से आपको पानी में वॉश करना है और जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल होते हैं उनमें पेस्टिसाइड की मात्रा ज़्यादा इस्तेमाल होती है, तो उनको अच्छी तरह से आपको 10 से 5 मिनट, कम से कम आपको 5 से 10 मिनट आपको बहुत ही उबलते हुए पानी में आपको उस लीफ को रखना है। थोड़ा सा उसको डिप कर दीजिए, तब आप देखिएगा कि उसके अंदर जो गंदगियां हैं या छोटे-छोटे जो कीड़े मकोड़े भी होते हैं वो भी आराम से निकल जाएंगे। तो सब्जियों को और फलों को अच्छी तरह से धोना शुरू कर दीजिए। तीसरी चीज़ होती है कि हम बहुत सारे प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो हेयर केयर के प्रोडक्ट हो, चाहे वो फेस के लिए प्रोडक्ट हो, तो प्रोडक्ट तो बहुत सारे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये कभी नहीं पढ़ते हैं कि उनके पीछे के जो इंग्रेडिएंट लिखे होते हैं उनमें कितने हार्श केमिकल का इस्तेमाल होता है। तो बहुत सारे ऐसे केमिकल होते हैं जिसके बारे में आपको पता ही नहीं होता है, तो उसके बारे में आप गूगल सर्च करें। और एक चैनल भी मैंने आपको रिकमेंड कर रही हूँ, फिट ट्यूबर, अगर आप देखते हैं तो, क्योंकि मैं खुद उनके चैनल को विजिट करती हूँ, तो आप देखिएगा कि उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट किया हुआ है कि इस प्रोडक्ट में कितने हार्मफुल केमिकल्स होते हैं। तो आप सोच सकते हैं कि अगर इसका आप नियमित इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके शरीर में कितना ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट करती हैं।
तो आपको कोशिश ये करना चाहिए कि जिन प्रोडक्ट में पैराबेन नहीं होता है, सल्फेट नहीं होता है, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट्स भी होते हैं, उनका ही आप इस्तेमाल करें और इन सब बातों का आपको बेसिकली ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। अब आप बोलिएगा कि इतना कौन ध्यान रखता है, तो जी नहीं, अगर आप प्रेगनेंसी के लिए कंसीव करना चाहती हैं तो कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा हेवी प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें, नॉर्मल प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें, अपने लाइफ स्टाइल को बेहतर बनाएं, अपने लाइफ स्टाइल में आप अच्छी चीज़ें इंक्लूड करें डाइट के रूप में, और हेल्दी लाइफ स्टाइल के लिए आप एक्सरसाइज भी इंक्लूड कर सकते हैं। होपफुली आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारियां मिली। अगर जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और मुझे मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.